नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके चैनल Cricket Mood में। और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं West Indies vs England के पहले ओडीआई मुकाबले के हाईलाइट मैच के बारे में, जहां पर दोस्तों वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच वनडे सीरीज की शुरुआत हो चुकी है और तीन मैचों की इस सीरीज का पहला मुकाबला वेस्ट इंडीज ने आसानी से आठ विकेट से अपने नाम कर लिया और सर विवियन रिचर्ड स्टेडियम में पहले खेलते हुए इंग्लैंड की टीम सिर्फ दो सौ नौ रनों पर ही ऑल आउट हो गई और मेजबान टीम ने नौ ओवर रहते ही इस मुकाबले को अपने नाम कर लिया। तो वहीं दोस्तों श्रीलंका के खिलाफ वनडे सीरीज के आखिरी मैच में विस्फोटक शतक लगाने वाले इवन लुइस का बल्ला यहां फिर बोला और शुरुआत में वो संभल कर खेल रहे थे, लेकिन फिर हाथ खुलने के बाद उन्होंने 46 गेंद पर अपनी 50 पूरी की और जब बारिश आई तो वेस्ट इंडीज का स्कोर 81 रन का था और लुइस 48 गेंद पर 51 रन बनाकर खेल रहे थे। और जब खेल दोबारा शुरू हुआ तो लुइस ने खुलकर बैटिंग की और अगले 21 गेंदों पर 43 रन बनाकर उन्होंने वेस्ट इंडीज की टीम की जीत लगभग तय कर दी। और हालांकि वो शतक से चूक गए, लेकिन उन्होंने 69 गेंदों पर 5 चौके और 8 छक्कों की मदद से 94 रन ठोके। और वहीं दोस्तों लुइस के अलावा वेस्ट इंडीज के लिए ब्रैंडन किंग ने 30 रन बनाए और पहले विकेट के लिए किंग और लुइस के बीच 118 रनों की साझेदारी हुई और इंग्लैंड के लिए आदिल रशीद और कप्तान लियाम लिविंगस्टन को एक एक सफलता मिली। तो दोस्तों ये रही Cricket Mood की तरफ से West Indies vs England के पहले ओडीआई मुकाबले की हाईलाइट मैच वीडियो। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों Cricket Mood के चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।